नमस्कार कक्षा 10वीं वाले छात्र, जल्दी से अपना हिंदी विषय का जुलाई महीने का मासिक test paper देख लीजिएगा। तो हमारा पहला क्वेश्चन दिया, क्षितिज भाग दो से काव्यखंड सही विकल्प चुनकर लिखिए, जिसमें हमारा पहला क्वेश्चन दिया, हिंदी के पद्य साहित्य का दूसरा काल है, तो इसका आंसर आप लगा लीजिएगा। इसमें आपको राइट आंसर आपको लिखना होगा आवला रीति काल। दूसरा क्वेश्चन आपका दिया है, रीति काल को काव्य की दृष्टि से बांटा गया है, तो दूसरे क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा। इसमें आपको राइट आंसर ब वाला तीन भागों में आपको लिखना होगा। अब आपका तीसरा क्वेश्चन देख लीजिएगा, आधुनिक काल का आरंभ होता है तो कब से होता है आपको बताना होगा। तो तीसरे क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा। तीसरे क्वेश्चन में आपको राइट आंसर आवला संवत उन्नीस सौ से आपको लिखना होगा। अब आपका चौथा क्वेश्चन देख लीजिएगा, छायावाद के आधार स्तंभ कवि नहीं है, तो कौन नहीं है ये आपको बताना होगा। चौथे क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा। इसमें आपको द वाला सूरदास आपको लिखना होगा। अब आपका पांचवा क्वेश्चन देख लीजिएगा, प्रयोगवाद के कवि है तो कौन है ये आपको बताना होगा। इसका आंसर आप लगा लीजिएगा। पांचवें क्वेश्चन में आपको राइट आंसर आ वाला अज्ञेय जी आपको लिखना होगा। अब आपका सिक्स वाला क्वेश्चन देख लीजिएगा, नई कविता के कवि है तो कौन है ये आपको बताना होगा। तो सिक्स वाले क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा। इसमें आपको राइट आंसर द वाला रघुवीर सहाय आपको लिखना है। अब आपका सातवां क्वेश्चन देख लीजिएगा, भक्ति काल की समय सीमा है, तो इसमें आपको राइट आंसर यहाँ पर लिखना होगा ब वाला, ठीक है, संवत तेरह सौ पिचहत्तर से संवत सत्रह सौ। अब आपका आठवां क्वेश्चन देख लीजिएगा, प्रयोगवाद का आरंभ माना जाता है तो कब से माना जाता है ये आपको बताना होगा। तो आठवें क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा। इसमें आपको राइट आंसर आवला सन उन्नीस सौ तिरालीस आपको लिखना है। अब आपका नौवां क्वेश्चन देख लीजिएगा, नंद नंदन का प्रयोग किया गया है तो किसके लिए प्रयोग किया गया है ये आपको बताना होगा। तो नौवां क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा। इसमें आपको राइट आंसर सा वाला कृष्ण के लिए आपको लिखना है। अब आपका दसवां क्वेश्चन देख लीजिएगा, गोपियों को ज्ञान व योग की बातें लगती है तो कैसी लगती है ये आपको बताना होगा। दसवें क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा। इसमें आपको राइट आंसर वाला नीरस आपको लिखना है। अब आपका ग्यारहवां क्वेश्चन देख लीजिएगा, गोपियों ने श्री कृष्ण की तुलना की है तो किससे की है ये आपको बताना होगा। ग्यारहवें क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा। इसमें आपको राइट आंसर आवला लगाना होगा। अब आपका बारहवां क्वेश्चन देख लीजिएगा, व्याधि शब्द का अर्थ है, तो व्याधि शब्द का अर्थ क्या है ये आपको बताना होगा। तो बारहवें क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा। इसमें आपको राइट आंसर सा वाला रोग आपको लिखना है।
अब यहाँ पर तेरहवा क्वेश्चन देख लीजिएगा, सुर के पद में भाषा है तो कौन सी भाषा है ये आपको बताना होगा। तो तेरहवें क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा, इसमें आपको राइट आंसर आ वाला ब्रिज आपको लिखना है। अच्छे से पढ़ते जाइए, ठीक है, क्योंकि आपकी त्रैमासिक परीक्षाओं में भी यही पूछे जाने वाले हैं। अब आपका चौदह क्वेश्चन देख लीजिएगा, मर्यादा न लही के माध्यम से मर्यादा की बात कही है, तो इसमें आपको राइट आंसर यहाँ पर लिखना होगा ब वाला, ठीक है, प्रेम संबंध की। अब आपका पंद्रह क्वेश्चन देख लीजिएगा, सूरदास के गुरु थे, तो सूरदास जी के गुरु कौन थे ये आपको बताना होगा। पंद्रहवें क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा, इसमें आपको राइट आंसर द वाला लगाना होगा, वल्लभाचार्य। अब आपका सोलह क्वेश्चन देख लीजिएगा, सुर के आराध्य है, तो सुर के आराध्य देवता कौन है ये आपको बताना होगा। तो सोलहवें क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा, इसमें आपको राइट आंसर सा वाला श्री कृष्ण आपको लगाना है। अब आपका सत्रह क्वेश्चन देख लीजिएगा, पुर इनी पात का अर्थ है, तो इसका अर्थ क्या है आपको बताना होगा, इसका आंसर आप लगा लीजिएगा, इसमें आपको राइट आंसर आंवला कमल का पत्ता आपको लिखना है। अब आपका अठारहवां क्वेश्चन देख लीजिएगा, सुर की रचना नहीं है, तो सूरदास जी की रचना कौन सी नहीं है ये आपको बताना होगा। तो अठारहवें क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा, इसमें आपको राइट आंसर द वाला विनय पत्रिका लिखना है। अब यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन दिया है, रिक्त स्थान भरिए, जिसमें हमारा पहला क्वेश्चन दिया, सुर की भक्ति खालिस्तान भाव की है, तो किस भाव की आपको बताना होगा। पहले का आंसर आप लगा लीजिएगा, इसमें आपको लिखना होगा शाक्य, या फिर आ, शाक्य आपको लिखना है, ठीक है, शाक्य भाव ये आपको लिखना होगा पहले क्वेश्चन का आंसर। अब आपका दूसरा क्वेश्चन देख लीजिएगा, सूरदास जन्म से खालतान थे, तो इसमें आपको लिखना होगा अंधे, अंधे आपको लिखना है, ठीक है, अच्छे से लिखिए और पढ़ लीजिएगा। और इसके साथ आपका तेरह क्वेश्चन दिया है, गोपियों के लिए श्री कृष्ण हारिल की खालतान की तरह है, तो तीसरे क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा। तीसरे में आपको लिखना होगा लकड़ी आपको लिखना है। और इसके साथ आपका चौथा क्वेश्चन दिया है, हरी है खालतन पड़ी आए, तो चौथे क्वेश्चन में आपको लिखना है राजनीति, राजनीति आपको लिखना है। अब आपका पंद्रह क्वेश्चन, सॉरी पांचों क्वेश्चन देख लीजिएगा, सूरदास का निधन वर्ष खालतान में हुआ, तो किस में हुआ था, तो पांचवें का आंसर आप लगा लीजिएगा, इसमें आपको लिखना होगा अच्छे सावधानी पूर्वक, संवत 1620 से सोलह सौ अड़तालीस ईसा में, ये आपको लिखना है, ठीक है। अब आपका छठा क्वेश्चन देख लीजिएगा, गोपियों ने मधुकर संबोधन खालतन के लिए दिया, तो किसने, आ, किसके लिए दिया था ये आपको बताना होगा। तो छठे क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा, इसमें आपको लिखना होगा उद्धव, उद्धव आपको लिखना है, ठीक है। अब आपका सातवां क्वेश्चन देख लीजिएगा, सूरदास जी मूलतः खालतन रस के कवि है, तो किस रस के कवि है, इसमें आपको लिखना होगा वात्सल्य। क्या लिखना है? वात्सल्य, वात्सल्य आपको लिखना होगा। अब यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन दिया, एक वाक्य में उत्तर लिखिए। तो इनके आंसर आपको सावधानी पूर्वक देखना है, सुनना है, पढ़ना है। पहला आपको क्वेश्चन दिया, सूरदास भक्ति काल की किस शाखा के कवि है, तो इसमें आपको लिखना होगा यहाँ पर कृष्ण भक्ति शाखा, लिख लीजिएगा अच्छे से, कृष्ण भक्ति शाखा, ये आपको लिखना होगा। अब यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन दिया है, गोपियों के अनुसार राजा का धर्म क्या है, तो गोपियों के अनुसार राजा का धर्म क्या होना चाहिए, तो सबसे पहले प्रजा की रक्षा करना होता है, ठीक है। उसके बाद नीति के अनुसार राजधर्म करना होता है, ठीक है, ये आपको लिखना होगा। तो मैं इसका आंसर पढ़कर बता देता हूं। तो दूसरे क्वेश्चन में आपको लिखना होगा, राजा का धर्म उनकी प्रजा की हर तरह से रक्षा करना, नीति से राजधर्म का पालन करना होना है, ये आपको लिखना होगा, ठीक है। अब आपका तीसरा क्वेश्चन दिया है, सुर सरावली के कवि का नाम क्या है, तो मैं इसका आंसर आपको बता देता हूं। इसमें आपको लिखना होगा सूरदास, सूरदास आपको लिखना है, जी भी आप लगा लीजिएगा पीछे। और इसके साथ आपका चौथा क्वेश्चन दिया है, सैंतीस भाग दो में संग्रहित सुर के चार पद कहाँ से लिए गए हैं, तो कहाँ से लिए गए ये आपको बताना होगा। चौथा क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा, इसमें आपको लिखना होगा सुरदा, सुरसागर, सुरसागर के आ, ये आपको लिखना होगा ब्रह्म गर्ग, ये आपको लिखना है, ठीक है। इसके साथ आपका पांचवा क्वेश्चन देख लीजिएगा, गोपियों ने भ्रमर के बहाने किस पर व्यग्न बाण छोड़े हैं, तो पांचवें क्वेश्चन में आपको लिखना होगा उद्धव, उद्धव आपको लिखना है, ठीक है। इसके साथ आपका छठा क्वेश्चन देख लीजिएगा, भ्रमर गीत में गोपियों ने किसके प्रति अपना प्रेम व्यक्त किया है, तो छठे क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा, इसमें आपको लिखना होगा श्री कृष्ण, श्री कृष्ण आपको लिखना है। इसके साथ आपका अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, सातों क्वेश्चन दिया है, श्री कृष्ण का योग संदेश गोपियों के लिए कौन लेकर आया था, तो आप सभी को पता होगा, तो यदि नहीं पता तो मैं बता देता हूं। इसमें आपको लिखना होगा उद्धव, उद्धव आपको लिखना है, ठीक है। अब आपका आठवां क्वेश्चन देख लीजिएगा, उद्धव गोपियों को कौन सा संदेश देते हैं, तो यहाँ पर आठवें क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा, योग साधना का संदेश। तो आठवें क्वेश्चन में आपको लिखना होगा योग साधना का संदेश, ये आपको लिखना है, ठीक है। इसके साथ आपका यहाँ पर नौवां क्वेश्चन देख लीजिएगा, सूर के पदों में कौन सा रस है? तो सूरदास जी के पदों में कौन सा रस है ये आपको बताना होगा। तो इसमें आपको लिखना होगा वात्सल्य रस, वात्सल्य रस आपको लिखना है। इसके साथ आपका दसवां क्वेश्चन देख लीजिएगा, सूरदास के साहित्य में किस गुण की प्रधानता है? तो दसवें क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा, इसमें आपको लिखना है माधुर्य गुण, माधुर्य गुण आपको लिखना है। अब आपका ग्यारहवां क्वेश्चन देख लीजिएगा, सूरदास के साहित्य में किस भाषा की प्रमुखता है? तो किस भाषा की प्रमुखता है ये आपको बताना होगा। तो ग्यारहवें क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा, इसमें आपको लिखना होगा ब्रज, ब्रज भाषा आपको लिखना है। अब आपका बारह क्वेश्चन देख लीजिएगा, गोपियों किसके प्रेम में आसक्त दीवानी हो गई? तो किसके प्रेम में हो गई थी आप सभी को पता होगा इसका आंसर। तो इसमें आपको लिखना होगा श्री कृष्ण। इसके साथ आपका तेरह क्वेश्चन देख लीजिएगा, सूरदास के पदों में तेल की गागरी कहकर किसे बुलाया गया? तो तेरहवें क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा, इसमें आपको लिखना होगा उद्धव। अब आपका चौदह क्वेश्चन देख लीजिएगा, उद्धव को बड़बागी किसने कहा? तो किसने कहा था? चौदह क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा, इसमें आपको लिखना होगा गोपियों ने, गोपियों ने आपको लिखना है। अब आपका पंद्रह क्वेश्चन देख लीजिएगा, गोपियों का उद्धव को बड़बागी कहने के पीछे क्या उद्देश्य था? उद्देश्य आपको बताना है। तो पंद्रहवें क्वेश्चन का आंसर आप देख लीजिएगा, उद्धव श्री कृष्ण को प्रेम से दूर रखना चाहते थे। इसका आंसर आपको बताना होगा किस प्रकार से आपको लिखना है इसका आंसर। गोपियों का उद्धव को बड़बागी कहने के पीछे का उद्देश्य था आ, मतलब श्री कृष्ण ने उन श्री कृष्ण से उनसे प्रेम से दूर रखना, ठीक है। इसके साथ आपका सोलह क्वेश्चन देख लीजिएगा, कृष्ण की संगति में रहकर भी कौन उनके प्रेम से अछूते रहे? तो इसमें आपको लिखना होगा सोलह क्वेश्चन में उद्धव, ठीक है। तो आप सभी को पता होगा उद्धव कितनी बार आ गए यहाँ पर। और इसके साथ आपका सत्रह क्वेश्चन देख लीजिएगा, उद्धव के व्यवहार की तुलना किसके पत्ते से की गई? तो सत्रहवें क्वेश्चन में आपको लिखना होगा यहाँ पर कमल के पत्ते, कमल के पत्ते आपको लिखना है, ठीक है। इसके साथ आपका यहाँ पर अठारह क्वेश्चन देख लीजिएगा, तेल की मटकी की विशेषता क्या है? तो इसकी विशेषता आपको बताना होगा। तो इसमें आपको लिखना होगा इसका आंसर, पानी तेल की मटकी में समा नहीं सकता, मतलब इसका आंसर आप देख लीजिएगा, ठीक है, इसका आंसर आप देख लीजिएगा। और इसके साथ आपका यहाँ पर उन्नीस क्वेश्चन देख लीजिएगा, गोपियां कौन सी बात श्री कृष्ण को बताना चाहती थी? तो कौन सी बात यहाँ पर बताना चाहती थी? तो इसमें आपको लिखना होगा श्री कृष्ण के दर्शन और अपने प्रेम की आ, मतलब अभिव्यक्ति उनसे करना चाहती थी, मतलब उनके मन में क्या है श्री कृष्ण के प्रति ये बताना चाहती थी श्री कृष्ण को, ठीक है, ये आपको लिखना होगा। और बीसों क्वेश्चन देख लीजिएगा, गोपियों के हृदय की इच्छाएं हृदय में ही क्यों रह गई, ये आपको लिखना होगा, ठीक है।
गोपियों के हृदय की इच्छाएं हृदय में ही क्यों रह गई? क्योंकि आ, जो श्री कृष्ण थे मतलब गोपियों के पास नहीं थे, ठीक है, वो चले गए थे, इसलिए यहाँ पर हृदय के हृदय में यहाँ पर उनकी मतलब इच्छा रह गई थी, आपको लिखना होगा। इक्कीस क्वेश्चन देख लीजिएगा, गोपियों ने उद्धव को योग संदेश किसे देने की बात कही? तो यहाँ पर इक्कीसवें क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा। इसमें आपको लिखना होगा जिनकी इंद्रिया व मन उनके बस में नहीं होते, ये आपको लिखना है, ठीक है। क्या लिखना है? गोपियों ने उद्धव को योग संदेश किसे, किसे देने की बात कही, ठीक है, किस प्रकार से देने की बात कही आपको बताना होगा। तो इसमें आपको लिखना होगा जिन, जिनकी इंद्रिया वह मन उनके बस में नहीं होते, ये आपको लिखना होगा। अब आपका बाईस क्वेश्चन देख लीजिएगा, चंचल मन वालों को योग संदेश है देने से क्या लाभ होगा? तो इसमें आपको लिखना होगा यहाँ पर आ, मतलब क्या पूछा है पर आ, इसमें आपको लिखना होगा जिनका मन स्थिर नहीं होता, ये आपको लिखना होगा बाईस क्वेश्चन में, लिख लीजिएगा अच्छे से, जिनका मन स्थिर नहीं होता है, ठीक है, ये आपको लिखना होगा, मतलब जिनका मन मतलब इधर उधर भटकता रहता है, ठीक है, तो ये आपको लिखना होगा। अब आपका तेईस क्वेश्चन देख लीजिएगा, गोपियों का मन कहाँ स्थिर हो चुका? तो इसमें आपको लिखना होगा कहाँ पर, तो आप सभी को पता होगा श्री कृष्ण में, श्री कृष्ण आपको लिखना होगा। अब आपका चौबीस क्वेश्चन देख लीजिएगा, गोपियां सोते जागते रात दिन किसका ध्यान करती है? तो इसमें सिंपल सा आपको लिखना होगा कृष्ण, कृष्ण आपको लिखना है, ठीक है, कंस नहीं, कृष्ण आपको लिखना है, कृष्ण आपको लिखना होगा। और अब आपका पच्चीस क्वेश्चन देख लीजिएगा, गोपियां किससे गुहार लगाना चाहती है? तो इसमें आपको लिखना होगा श्री कृष्ण, क्या लिखना है? श्री कृष्ण आपको लिखना है, ठीक है, श्री कृष्ण आपको लिखना होगा। अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, इस क्वेश्चन में आपको सत्य अथवा असत्य बताना है। पहला आपका दिया गोपिया कृष्ण द्वारा चुराए गए अपने मन को वापस मांग रही है, तो इसमें आपको लिखना होगा असत्य नहीं। और दूसरा आपका दिया अच्छे लोग परहित के लिए दौड़े चले आते हैं, तो दूसरे में आपको लिखना होगा बिल्कुल सत्य। और तीसरा आपका दिया उद्धव का संदेश गोपियों को गुड़ की तरह मीठा लगा, तो बिल्कुल यहाँ पर लगा, लगा था क्या? नहीं, नहीं लगा था, ठीक है, सत्य हो जाएगा। और इसके साथ यहाँ पर अगला दिया हमारा योग संदेश सुनकर गोपियों की विरह अग्नि बढ़ रही है, तो इसका आंसर आप लगा लीजिएगा, बिल्कुल यहाँ पर सत्य हो जाएगा। और आपका पांचवा दिया है उद्धव को बड़भागी कहा गया, बिल्कुल यहाँ पर कहा गया सत्य हो जाएगा, ठीक है। इसके साथ ही यहाँ पर अगला क्वेश्चन दिया हमारा लघु उत्तरी प्रश्न, तो यहाँ पर देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, समझ लीजिएगा, क्योंकि इनके आंसर आपको स्वयं को याद करना है और स्वयं को आपको देखना है, पढ़ना है, ठीक है। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन आपका दिया पद्य साहित्य से आप क्या समझते हैं, अच्छे से याद कर लीजिएगा। दूसरा क्वेश्चन आपका दिया है तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, तो इनके आंसर आपको नहीं बताएंगे, आपको स्वयं को इनके आंसर निकालने होंगे, पढ़ने होंगे, याद करने होंगे, ठीक है।
अब यहाँ पर चलते हैं यहाँ पर हम क्षितिज भाग दो पर, गद्य खंड पर, जिसमें हमारा क्वेश्चन दिया सही विकल्प चुनकर लिखिए, जिसमें हमारा प्रश्न दिया नेताजी का चश्मा पाठ की विधा है। तो नेताजी का चश्मा पाठ की विधा कौन सी है ये आपको बताना होगा, इसका आंसर आप लगा लीजिएगा। इसमें आपको लिखना होगा दा वाला कहानी। अब यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन आपका दिया है, लेखक स्वयं प्रकाश का जन्म हुआ था, तो कहां पर हुआ था? दूसरे क्वेश्चन में आपको लिखना होगा यहाँ पर आ वाला मध्य प्रदेश में। तीसरा आपका दिया है, लेखक स्वयं प्रकाश ने पत्रिका का संपादन किया, तो तीसरे का आंसर आप लगा लीजिएगा। तीसरे क्वेश्चन में आपको लिखना होगा ब वाला वसुधा का। अब यहाँ पर चौथा क्वेश्चन देख लीजिएगा, कैप्टन नाम था किसका था ये आपको बताना होगा। चौथे का आंसर आप लगा लीजिएगा, इसमें आपको राइट आंसर दा वाला चश्मे वाला का आपको लिखना होगा। पांचवा क्वेश्चन देख लीजिएगा, नेताजी का चश्मा कहानी का मूल भाव है, तो पांचवें क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा, इसमें आपको राइट आंसर दा वाला देश भक्ति की भावना आपको लिखना होगा। इसके साथ आपका छठा क्वेश्चन दिया, कस्बे के चौराहे पर प्रतिमा लगी थी, तो किसकी लगी थी? तो छठे क्वेश्चन में आपको लिखना होगा यहाँ पर क्या लिखना है, द वाला सुभाष चंद्र बोस की। अब आपका सातवां क्वेश्चन देख लीजिएगा, नेताजी की मूर्ति लगवाई गई थी, तो सातवें क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा, इसमें आपको राइट आंसर बोला नगर पालिका द्वारा आपको लिखना होगा। और आठवां क्वेश्चन देख लीजिएगा, सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा बनी थी, तो किसकी बनी थी ये आपको लिखना होगा, इसका आंसर आप लगा लीजिएगा, इसमें आपको राइट आंसर दा वाला संगमरमर से आपको लिखना होगा। और नौ क्वेश्चन देख लीजिएगा, हलदार साहब कंपनी के काम से कस्बे से गुजरते थे, तो नौवें क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा, इसमें आपको राइट आंसर ब वाला हर पंद्रहवें दिन आपको लिखना होगा। दसवां क्वेश्चन देख लीजिएगा, कैप्टन का काम था, तो इसका आंसर आप लगा लीजिएगा। दसवें क्वेश्चन में आपको लिखना होगा स वाला चश्मे बेचने का। और ग्यारहवें क्वेश्चन देख लीजिएगा, कलम का जादूगर कहा जाता है, तो किससे कहा जाता है? तो यहाँ पर ग्यारहवें क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा, इसमें आपको राइट आंसर दा वाला राम वृक्ष बेनीपुरी जी को आपको लिखना है। अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, ठीक है, और ध्यानपूर्वक इनके आंसर सुनिए, पढ़िए, याद कीजिएगा। रिक्त स्थान भरिए, जिसमें हमारा पहला क्वेश्चन दिया, ल ताल छंद आदि से मुक्त रचना खालिस्तान कहलाती है, तो इसमें आपको लिखना होगा पहले क्वेश्चन में गद्य, गद्य आपको लिखना है। दूसरा क्वेश्चन देख लीजिएगा, एक अंक वाली रचना खालिस्तान कहलाती है, तो दूसरे क्वेश्चन में आपको लिखना होगा एकांकी, एकांकी आपको लिखना है। अब यहाँ पर हमारा तीसरा क्वेश्चन देख लीजिएगा, खालिस्तान में लेखक अपने ही जीवन वृत्त को प्रस्तुत करता है, तो तीसरे क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा। तीसरे क्वेश्चन में आपको लिखना होगा, यहाँ पर क्या लिखना है, तो इसमें आपको लिखना होगा आत्मकथा, आत्मकथा आपको लिखना है। अब यहाँ पर चौथा क्वेश्चन देख लीजिएगा, शरत चंद्र चट्टोपाध्याय ने प्रेमचंद को खालतन की उपाधि दी है, तो इसमें आपको लिखना होगा उपन्यास सम्राट, उपन्यास सम्राट जो हमारे क्वेश्चन दिया हुआ है ये आपको लिखना होगा। पांचों क्वेश्चन देख लीजिएगा, जीवनी गद्य की एक खालतन विधा है, तो यहाँ पर लगा लीजिएगा। पांचवें क्वेश्चन में आपको लिखना है, क्या लिखना है, गौण, गौण विधा हमारी, गौण आपको लिखना होगा। और छठा क्वेश्चन देख लीजिएगा, कलम का सिपाही हिंदी गद्य की खालतन विधा के अंतर्गत आता है, तो छठे क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा। छठे क्वेश्चन में आपको लिखना होगा जीवनी, जीवनी आपको लिखना है। अब यहाँ पर सातों क्वेश्चन देख लीजिएगा, प्रतिमा बनाने वाला का नाम खालतन था, तो सातवें क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा। इसमें आपको लिखना होगा मोतीलाल, मोतीलाल आपको लिखना है। अब यहाँ पर आठवां क्वेश्चन देख लीजिएगा, प्रतिमा पर सरगंडे का चश्मा खालतन के द्वारा लगाया गया था, तो आठवें क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा। आठवें क्वेश्चन में आपको लिखना होगा कैप्टन द्वारा, क्या लिखना है, कैप्टन आपको लिखना है, ठीक है। अब यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, नौ क्वेश्चन आपका दिया, प्रतिमा का चश्मा खालतन बदल देता है, देता था, मतलब इसमें आपको लिखना होगा यहाँ पर आ, क्या लिखना है, फौज, प्रतिमा का चश्मा खालतन बदल देता था, इसमें आपको कैप्टन लिखना होगा, ठीक है, माफ करना। और आपका दसवां क्वेश्चन दिया है, नेताजी की मूर्ति खालतन कपड़ों में थी, इसमें आपको लिखना होगा फौजी कपड़ों। और आपका ग्यारहवां क्वेश्चन देख लीजिएगा, दिल्ली चलो का नारा आ, किसने दिया, तो इसमें आपको लिखना होगा सुभाष चंद्र बोस, क्या लिखना है, सुभाष चंद्र बोस आपको लिखना होगा, ठीक है, सबके बोस। अब आपका बारह क्वेश्चन देख लीजिएगा, कंधे से सिर तक की मूर्ति को आ, खालतन कहते हैं, इसमें आपको लिखना होगा बस्ट, बस्ट आपको लिखना है, ठीक है। अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, एक वाक्य में उत्तर लिखिए, तो इनके आंसर आप सावधानी पूर्वक सुन लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, ठीक है। जैसे कि हमारा पहला दिया है, रिपोर्टाज किस भाषा का शब्द है, तो पहले में आपको लिखना होगा फ्रांसीसी, फ्रांसीसी अच्छे से लिखिए, ठीक है। आपको यहाँ पर मात्रा की गलती नहीं करना है, बाय चांस हमसे हो जाती है, माफ करना। और आपका दूसरा क्वेश्चन दिया है, हिंदी गद्य की सर्वाधिक लोकप्रिय विधा कौन सी है, तो दूसरे क्वेश्चन में आपको लिखना होगा यहाँ पर कहानी। अब यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन आपका दिया है, आधुनिक हिंदी गद्य का विकास किस युग से प्रारंभ हुआ, तो तीसरे क्वेश्चन में आपको लिखना होगा यहाँ पर भारतेंदु, भारतेंदु युग से, ये आपको लिखना है, ठीक है। अब आपका चौथा क्वेश्चन देख लीजिएगा, जीवनी किसकी लिख, लिखी जाती है, तो किसकी लिखी जाती है, इसमें आपको लिखना होगा महापुरुष की, अब यहाँ पर पांचों क्वेश्चन देख लीजिएगा, उपन्यास सम्राट किन्हें कहा जाता है? तो इसमें आपको लिखना होगा मुंशी प्रेमचंद, मुंशी प्रेमचंद आपको लिखना है, ठीक है। अब यहाँ पर छठा क्वेश्चन देख लीजिएगा, एकांकी में कितने अंक होते हैं? तो इसमें आपको लिखना होगा एक, ठीक है। अब आपका सातवां क्वेश्चन देख लीजिएगा, प्रतिमा पर सरकंडे का चश्मा किसने लगाया था? तो सातवें क्वेश्चन में आपको लिखना होगा बच्चों ने, क्या लिखना है? बच्चों, बच्चों ने आपको लिखना होगा। अब यहाँ पर आठवां क्वेश्चन देख लीजिएगा, कंपनी के काम के सिलसिले में कस्बे से कौन गुजरता था? तो आठवें क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा, इसमें आपको लिखना होगा हालदार, हालदार साहब, साहब भी आपको लिखना होगा, ठीक है, पीछे। और आपका नौवां क्वेश्चन देख लीजिएगा, नेताजी की मूर्ति किससे बनी थी? तो किससे बनी थी? नौवें में आपको लिखना होगा संगमरमर, संगमरमर से। अब यहाँ पर दसवां क्वेश्चन देख लीजिएगा, दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? तो इसका आंसर आप सभी को पता होगा, अभी हमने आपको बताया खालिस्तान में, तो इसमें आपको लिखना होगा सुभाष चंद्र बोस, सुभाष चंद्र बोस लिखना है, ठीक है, समझ जाए। उसके बाद आपका ग्यारह क्वेश्चन देख लीजिएगा, कस्बे में कितने स्कूल थे? तो एक तो यहाँ पर लड़कियों के लिए यहाँ पर स्कूल था और एक लड़कों के लिए यहाँ पर स्कूल था, तो इसमें आपको लिखना होगा दो। अब आपका बारह क्वेश्चन देख लीजिएगा, मूर्ति की ऊंचाई कितनी थी? इसमें आपको लिखना होगा, आ, क्या लिखना है, दो फुट आपको लिखना है। अब आपका तेरहवां क्वेश्चन देख लीजिएगा, नगर पालिका ने नेताजी की मूर्ति किससे बनवाई? तो तेरहवें का आंसर आप लगा लीजिएगा, इसमें आपको लिखना होगा मोतीलाल जी से, ठीक है, मोती लाल जी से। अब आपका चौदह क्वेश्चन देख लीजिएगा, नेताजी की मूर्ति में आ, क्या कमी थी? तो यहाँ पर चौदह क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा, इसमें आपको लिखना होगा चश्मे की, ठीक है, चश्मे की कमी थी, चश्मे की कमी ये आपको लिखना होगा। और अब आपका सोलह क्वेश्चन देख लीजिएगा, चश्मे वाले की देशभक्ति के सामने कौन नत मस्तक था? तो कौन था? तो सोलह क्वेश्चन में आपको लिखना होगा, क्या लिखना है इसमें, उनके हृदय में क्या पूछा है पर चश्मे वाले की देशभक्ति की आ, के सामने कौन नतमस्तक था? तो इसमें आपको लिखना होगा यहाँ पर, तो यहाँ पर सोलह क्वेश्चन में आपको लिखना होगा हालदार साहब, हालदार साहब आपको लिखना है। अब यहाँ पर सतों क्वेश्चन देख लीजिएगा, चश्मा लेखक की नजर में किसका प्रतीक है? तो इसमें आपको लिखना है, क्या लिखना है, आ, लेखक की नजर में चश्मा देशभक्तों को सम्मान देने एवं देश प्रेम का प्रतीक है। क्या लिखना है इस क्वेश्चन में, सत्रह क्वेश्चन में, लेखक की नजर में चश्मा देशभक्तों को सम्मान देने एवं देश प्रेम का प्रतीक है, ये आपको लिखना होगा। अब आपका अठारह क्वेश्चन देख लीजिएगा, स्वयं प्रकाश जी के कितने कहानी संग्रह प्रकाशित हो चुके हैं? तो इसमें आपको लिखना होगा तेरह, तेरह आपको लिख देना है, ठीक है।
अब यहाँ पर हमारा सत्य सत्य देख लीजिएगा। पहला आपका दिया है नाटक गद्य की विधा नहीं है तो हमारा सत्य हो जाएगा। दूसरा आपका दिया उपन्यास में कई कथाओं का समावेश होता है तो बिल्कुल यहाँ पर होता है, सत्य हो जाएगा। तीसरा आपका दिया है नाटक में एक अंक होता है, बिल्कुल नहीं होता, अनेक होते हैं, असत्य हो जाएगा। चौथा आपका दिया है यदि गद्य कवियों की कसौटी है तो निबंध गद्य की कसौटी है, बिल्कुल यहाँ पर है, सत्य हो जाएगा। पांचवा आपका दिया है एक अंक वाली रचना कहानी कहलाती है, पांचवी का आंसर आप लगा लीजिएगा, बिल्कुल असत्य हो जाएगा। और छठा आपका दिया है कैप्टन चश्मे वाला आजाद हिंद फौज का सिपाही था, छठे का आंसर आप लगा लीजिएगा, बिल्कुल यहाँ पर असत्य हो जाएगा। सातवां आपका दिया नेताजी की मूर्ति संगमरमर की थी, बिल्कुल थी, सत्य हो जाएगा। और आपका आठवां क्वेश्चन दिया नेताजी की मूर्ति दो फुट ऊंची थी, बिल्कुल यहाँ पर थी, सत्य हो जाएगा। नौ आपका दिया है मूर्ति नगर पालिका ने लगवाई थी, बिल्कुल यहाँ पर लगवाई थी, सत्य हो जाएगा। दसवां आपका दिया है मूर्तिकार मोतीलाल ड्राइंग मास्टर थे, बिल्कुल यहाँ पर से सत्य हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, लघु उत्तरी प्रश्न। तो इनके आंसर आपको स्वयं को याद करना है और स्वयं को आपको इनके आंसर निकालना है। तो आपका पहला क्वेश्चन दिया आत्मकथा और जीवनी में आपको अंतर बताना होगा। दूसरा क्वेश्चन आपका दिया है कहानी और उपन्यास में आपको अंतर लिखना है। तीसरे में आपको नाटक और एकांकी में दो अंतर लिखना होगा। तो आप पढ़ लीजिएगा इनके यहाँ पर क्वेश्चन, ठीक है। और इसके साथ ही यहाँ पर अगला क्वेश्चन आपका दिया जाने वाला है पर कृतिका भाग दो से सही विकल्प चुनकर लिखिए, जिसमें हमारा पहला क्वेश्चन दिया <clears throat> माँ ने भोलानाथ के गांव पर लगाया, तो क्या लगाया था, इसमें आपको लिखना होगा सवाल पीसी हुई हल्दी। दूसरा आपका दिया है भोलानाथ का असल नाम था, तो इसमें आपको लिखना होगा आंवला तारकेश्वर नाथ। अब आपका तीसरा क्वेश्चन देख लीजिएगा, मैया चावल अमनिया कर रही थी, अमनिया का अर्थ है, तो इसमें आपको लिखना होगा बावला साफ करना। और आपका चौथा क्वेश्चन देख लीजिएगा, बरखा बंद होते ही बाग में बहुत से नजर आए, तो इसमें आपको लिखना होगा दावला बिच्छू। जब आप पाठ का अध्ययन करेंगे तो यहाँ पर पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी, ठीक है। अब आपका यहाँ पर पांचों क्वेश्चन देख लीजिएगा, सांप निकलने पर डरकर भागे, भोलानाथ आकर छिपे, तो इसमें आपको लिखना होगा मैया के आंचल में। अब आपका सिक्स वाला क्वेश्चन देख लीजिएगा, भोलानाथ की टोली में बड़ा डिल था, इसमें आपको लिखना होगा यहाँ पर आ, क्या लिखना है, द वाला बीजू, आ, बेजू आपको लिखना है। और आपका सातवां क्वेश्चन देख लीजिएगा, भोलानाथ अपने साथियों को देखकर भूल गया, तो इसमें आपको लिखना होगा सिसकना। अब आपका आठवां क्वेश्चन देख लीजिएगा, भोलानाथ के पिता उन्हें गोरस भात खिलाते थे, तो इसमें आपको लिखना होगा फूल के कटोरे में। अब आपका नौवां क्वेश्चन देख लीजिएगा, माता का अंचल में दो लड़के मिलकर खींचते हैं, तो इसमें आपको लिखना होगा आंवला मोट। अब आपका दसवां क्वेश्चन देख लीजिएगा, भोलानाथ के पिता भक्त थे, तो इसमें आपको लिखना होगा शिव जी के।
अब यहाँ पर ग्यारह क्वेश्चन देख लीजिएगा, बाबूजी सुबह सुबह पाठ करते थे, तो इसमें आपको लिखना होगा आंवला रामायण का। अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, रिक्त स्थान भरिए, तो इनके आंसर आप सावधानी पूर्वक देख लीजिएगा। जिसमें हमारा पहला क्वेश्चन दिया, भोलानाथ पूजा के समय मस्तक पर खालतन तिलक लगाते थे, इसमें आपको लिखना होगा यहाँ पर बबूत, बबूत आपको लिखना होगा पहले क्वेश्चन का आंसर। दूसरा क्वेश्चन देख लीजिएगा, कभी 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 हमसे बाबूजी खालतन भी लड़ते हैं, तो इसमें आपको आंसर लगा लीजिएगा, इसमें आपको लिखना होगा कुश्ती। और आपका तीसरा क्वेश्चन देख लीजिएगा, भोलानाथ और उनके साथी खालतन के बिल के पानी उलीचने लगे, तो तीसरे क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा, इसमें आपको लिखना होगा चूहो। अब यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, चौथा क्वेश्चन दिया, जहाँ लड़कों का संग तहा बाजे, तो इसमें आपको लिखना होगा चौथे क्वेश्चन में मृदंग आपको लिखना है, ठीक है। इसके साथ आपका पांचवा क्वेश्चन देख लीजिएगा, लड़के और बंदर पराई खालता नहीं समझते, तो पांचवें क्वेश्चन में आपको लिखना होगा यहाँ पर पीर, पीर आपको लिखना है। छठा क्वेश्चन देख लीजिएगा, भोलानाथ के पिता राम नामा बही में खालतन बार बार राम राम लिखते थे, इसका आंसर आप लगा लीजिएगा, माफ करना। भोलानाथ के पिता राम नामा बही में खालतन बार राम राम लिखते थे, तो छठे का आंसर लगा लीजिएगा, इसमें आपको लिखना होगा एक हजार, एक हजार आपको लिखना है, ठीक है। माफ करना, यहाँ पर बोल बोल के यहाँ पर थक गया है, ठीक है, तो माफ करना है थोड़ा। यहाँ पर सातों क्वेश्चन देख लीजिएगा, भोलानाथ के पिता आटे की गोलियां खालतन को खिलाते थे, इसमें आपको लिखना होगा सातों क्वेश्चन में मछलियों, मछलियों। अब आपका आठवां क्वेश्चन देख लीजिएगा, भोलानाथ और उनके साथी अमोले को घिसकर खालतन बजाते थे, इसका आंसर आप लगा लीजिएगा, इसमें आपको लिखना होगा सहनाई। अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, इस क्वेश्चन में आपको एक वाक्य में उत्तर बताना होगा, जिसमें हमारा पहला क्वेश्चन दिया, हिंदी का स्मरण शिल्प में लिखा गया पहला उपन्यास कौन सा माना जाता है, तो पहले का आंसर आप लगा लीजिएगा, इसमें आपको लिखना होगा देहाती दुनिया, देहाती दुनिया ये आपको लिखना होगा। अब यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन देख लीजिएगा, बरखा के बन होते ही बाग में क्या क्या नजर आए, तो इसमें आपको लिखना होगा बरखा के बन होते ही बाग में बिच्छू, क्या लिखना, बिच्छू नजर आए, बिच्छू आपको लिखना है, ठीक है, बिच्छू। अब यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन देख लीजिएगा, विपदा के समय भोलानाथ किसकी शरण में जाता है, तो तीसरे क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा, इसमें आपको लिखना होगा मां की शरण में, क्या लिखना, मां की शरण, ये आपको लिखना होगा। अब यहाँ पर चौथा क्वेश्चन देख लीजिएगा, भोलानाथ का असल नाम क्या था, तो हमने आपको पहले बता दिया था, वापस से बता देते, इसमें आपको लिखना होगा तारकेश्वर नाथ, क्या लिखना है, तारकेश्वर नाथ आपको लिखना होगा।
अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, पांचवा आपका दिया है, भोलानाथ अपने पिताजी को क्या कहकर बुलाते थे? तो इसमें आपको लिखना होगा बाबूजी, बाबूजी, बाबूजी आपको लिखना है। और आपका सिक्स वाला क्वेश्चन देख लीजिएगा, लेखक यानी भोलानाथ अपनी माता को क्या कहकर पुकारते थे? तो छठे क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा, इसमें आपको लिखना होगा मैया, मैया आपको लिखना है। अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, सातवां क्वेश्चन आपका दिया है, बचपन में भोलानाथ का अधिकतर समय किसके सानिध्य में गुजरता था? तो इसमें आपको लिखना होगा, सातवें क्वेश्चन में क्या लिखना है, पिताजी के सानिध्य में लिखना होगा आपको, पिताजी के सानिध्य में ये आपको लिखना होगा। अब आपका अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, आठवां क्वेश्चन आपका दिया है, लेखक को बचपन में कौन सा खेल पसंद था? तो आठवें क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा, इसमें आपको लिखना होगा कुश्ती। अब आपका नौवां क्वेश्चन देख लीजिएगा, लेखक के पिता किसके भक्त थे? तो इसमें आपको लिखना होगा, क्या लिखना है, शिव भक्त, शिव भक्त आपको लिखना होगा। अब यहाँ पर दसवां क्वेश्चन देख लीजिएगा, भोलानाथ और उनके हम उम्र चबूतरे के एक कोने को क्या बना देते थे? इसका उत्तर आप लगा लीजिएगा। दसवें क्वेश्चन में आपको लिखना होगा नाटकघर। अब यहाँ पर ग्यारह क्वेश्चन देख लीजिएगा, भोलानाथ के बाबूजी की नहाने वाली चौकी किस काम आती थी? तो इसमें आपको लिखना होगा, क्या लिखना है, रंगमंच के काम, रंगमंच के काम ये आपको लिखना होगा। अब यहाँ पर बारह क्वेश्चन देख लीजिएगा, भोलानाथ व उनके साथी अपने दरौंदे के किवाड़ दरवाजे किस चीज से बजाते थे? तो बारहवें क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा, इसमें आपको लिखना होगा, क्या लिखना है, दियास, दियास लाई, दियास लाई की डिबियो से, ये आपको लिखना है, ठीक है। अब आपका तेरहवां क्वेश्चन देख लीजिएगा, भोलानाथ और उनके साथी टूटी चूहेदानी से क्या बनाते थे? तो तेरहवें क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा, इसमें आपको लिखना होगा पालकी, पालकी आपको लिखना है। अब यहाँ पर चौदह क्वेश्चन देख लीजिएगा, अमोला किसे कहते हैं? तो अमोला किसे कहते हैं, इसमें आपको लिखना होगा आम का उगता हुआ पौधा। तो अच्छे से लिख लीजिएगा, आम का, आम का उगता हुआ पौधा, ये आपको लिखना होगा। अब यहाँ पर हमारा पंद्रह क्वेश्चन देख लीजिएगा, गुरुजी ने क्या आदेश दिया? तो इसका आंसर मैं पढ़ के बता देता हूँ, ठीक है, सुन लीजिएगा। गुरुजी ने कहा कि जो इस मुहूर्त में फांसी पर चढ़ेगा वह राजा बनेगा। क्या कहा गुरुजी ने? तो ग-, गुरुजी ने कहा था कि जो इस मुहूर्त में फांसी पर चढ़ेगा वही राजा बनेगा, ये आपको लिखना है। सोलह क्वेश्चन देख लीजिएगा, मकई के खेत में किन का झुंड चल रहा था? तो इसमें आपको लिखना होगा चिड़ियों का।
चिड़ियों का, ये आपको लिखना होगा। अब आपका सत्य क्वेश्चन देख लीजिएगा, भोलानाथ की आ, मित्र मंडली ने क्या आ, करने की कोशिश की, तो इसमें आपको लिखना होगा आ, क्या करने की, कीड़ा करने की, ठीक है, कीड़ा, कीड़ा करने की, कीड़ा मतलब होता है यहाँ पर मस्ती करने को, ठीक है। अब आपका अठारह क्वेश्चन देख लीजिएगा, माता का अंचल आ, कहानी के अनुसार बच्चों ने चूहे के बिल में क्या डाला, इसमें आपको लिखना होगा पानी, ठीक है। अब आपका उन्नीस क्वेश्चन देख लीजिएगा, भोलानाथ डर के मारे भागकर किसकी गोद में जाकर छुपे, तो उन्नीस क्वेश्चन में आपको लिखना होगा मैया। मैया के बाद यहाँ पर देख लीजिएगा सत्य सत्य आपके दिए है, पहला आपका दिया है तारकेश्वर नाथ ही भोलानाथ थे, बिल्कुल यहाँ पर थे, सत्य हो जाएगा। दूसरा आपका असत्य, ठीक है, और तीसरा भी आपका असत्य, और तीसरे के बाद आपका चौथा दिया ना, चौथा बिल्कुल सत्य हो जाएगा, डोंट वरी। और पांचवा आपका यहाँ पर हो जाएगा सत्य, और छठा भी आपका सत्य हो जाएगा, ठीक है। अब हाँ यहाँ पर चलते हैं यहाँ पर लघु उत्तरी प्रश्न पर, लघु उत्तरी प्रश्न, तो इनके आंसर आपको स्वयं पढ़ना होगा और क्वेश्चन को भी आपको स्वयं पढ़ना होगा, ठीक है। और यहाँ पर पत्र लेखन देख लीजिएगा, अभ्यास हेतु प्रश्न आपको दिया है, ठीक है, प्रश्न यहाँ पर दिए तो पूरे पढ़ लीजिएगा, पहला आपका दिया, दूसरा, तीसरा, सावधानी पूर्वक पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और इसके साथ ही यहाँ पर निबंध लेखन आपका दिया है, ठीक है, रूपरेखा से आपको निबंध लिखना है, तो याद कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि तैयारी आपको करना है, अभी से आप तैयारी करिए। इसके साथ ही यहाँ पर अगला क्वेश्चन आपका दिया व्याकरण वाला, तो इनके आंसर तो आपको बता देंगे हम, डोंट वरी। तो यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर पहला क्वेश्चन हमारा रसात्मकम वाक्यम काव्यम परिभाषा किसकी है, तो किस महानुभाव की है ये आपको बताना होगा, इसका आंसर आप लगा लीजिएगा। इसमें आपको लिखना होगा यहाँ पर सवाल आचार्य विश्वनाथ। अब यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन देख लीजिएगा, काव्य के भेद होते हैं, तो इसमें आपको लिखना होगा यहाँ पर क्या लिखना है, ब वाला दो होते हैं। तीसरा आपका दिया किस काव्य के छंद एक कथा के धागे में माला की तरह गूंथे होते हैं। तीसरे क्वेश्चन में आपको लिखना होगा यहाँ पर क्या लिखना है, ब वाला प्रबंध काव्य। चौथा आपका दिया है आलंबन और उद्दीपन का संबंध है। चौथे क्वेश्चन में आपको लिखना होगा यहाँ पर क्या लिखना है, स वाला, ठीक है, स वाला आपको विभाव लिखना है। और पांचों क्वेश्चन देख लीजिएगा, संचारी भावों की संख्या कितनी है, इसमें आपको लिखना होगा यहाँ पर ब वाला तैंतीस, और स्थायी भावों की संख्या नौ होती है। और इसके साथ आपका छठा क्वेश्चन देख लीजिएगा, जुगुप्सा किस रस का इस्तेमाल होता है, तो इसमें आपको लिखना होगा विभत्स। और सातों क्वेश्चन देख लीजिएगा, दो मेलों के मेल को कहते हैं, इसमें आपको लिखना होगा संधि कहते हैं। और आठवां आपका दिया संधि के भेद होते हैं, इसमें आपको लिखना होगा तो संधि के कितने भेद होते हैं, इसमें आपको लिखना होगा तीन ब वाला। उसके बाद आपका नौवां क्वेश्चन दिया, दो शब्दों का अपने विभक्ति चिन्हों को छोड़कर, ठीक है, आपस मिलना कहलाता है, तो इसमें आपको लिखना होगा समास कहलाता है। दसवां क्वेश्चन देख लीजिएगा, जिन मूल शब्दों से मिलकर समास बना है उनमें से पहले पद को कहते हैं, इसमें आपको लिखना होगा आंवला पूर्ववत कहते हैं। अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, इस क्वेश्चन में आपको रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है, तो मैं आपको डायरेक्ट आंसर बता देता हूँ। पहले आपका दिया, पहले में आपको लिखना होगा खंड काव्य, ठीक है।
खंड काव्य आपको लिखना होगा। और दूसरा आपका दिया है अभिनय तत्व की प्रधानता खालिस्तान काव्य में होती है, तो दूसरे का आंसर आप लगा लीजिएगा, इसमें आपको लिखना होगा दृश्य काव्य। और आपका तीसरा क्वेश्चन दिया है नायक, नायकों के संयोग या वियोग का वर्णन खालतन रस में होता है। मतलब कहने के मतलब यहाँ पर लड़का लड़कियों में ब्रेकअप होना, ठीक है, या फिर वापस से मिलना कौन सा रस कहलाता है? तो ये आपका तीसरे क्वेश्चन में आपको लिखना होगा, यहाँ पर क्या लिखना है, संगार, सॉरी माफ करना, तो इस क्वेश्चन में आपको लिखना होगा तीसरे क्वेश्चन में संगार, ठीक है, माफ करना, संगार ही आपको लिखना होगा, संगार। और इसके साथ आपको चौथा क्वेश्चन दिया वीर रस का इस्तेमाल खालतान है, तो वीर रस में आपको लिखना होगा उत्साह, उत्साह, उत्साह। अब यहाँ पे सातों क्वेश्चन देख लीजिएगा, समास के भेद होते हैं, तो समास के कितने भेद होते हैं, तो इसमें आपको लिखना होगा अब तक दादा, मतलब छह आपको लिखना है, छह आपको लिखना होगा। और आठों क्वेश्चन देख लीजिएगा, चौराहा में खालतन समास है, तो चौराहा में कौन सा समास है, इसमें आपको लिखना होगा दिग्गु समास, दिग्गु आपको लिखना है, दिग्गु। अब यहाँ पर सही जोड़ी का मिलान कर लीजिएगा, कामयनी, कामयनी, इसमें आपको लिखना होगा महाकाव्य। और दूसरा आपको काव्य की आत्मा, आ, इसमें आपको लिखना होगा रस। और सुबह सुदामा चरित्र, इसमें आपको लिखना होगा खंड काव्य। नाटक में आपको लिखना होगा दृश्य काव्य। शांत रस में आपको लिखना होगा यहाँ पर निर्वेद आपको लिखना है, ठीक है। अब यहाँ पर एक वाक्य में उत्तर देख लीजिएगा। पहला आपका दिया किस काव्य में पूर्ववत संबंध नहीं होता है, तो इसमें आपको लिखना होगा प्रबंध, प्रबंध काव्य आपको लिख देना है। और दूसरा क्वेश्चन देख लीजिएगा, रामचरितमानस का प्रमुख छंद कौन सा है, तो इसमें आपको लिखना है चौपाई छंद, चौपाई तो आपने पढ़ा होगा। अब आपका तीसरा क्वेश्चन देख लीजिएगा, मुख्य रूप से स्थायी भावों की संख्या कितनी होती है, जैसे कि हमने आपको पहले बता दिया था नौ होती है। और आपका चौथा क्वेश्चन देख लीजिएगा, बतरस लालच लाल की पंक्ति में कौन सा रस है, तो चौथे क्वेश्चन में आपको लिखना है क्या, रस का नाम लिखना है, ठीक है। तो इसमें आपको लिखना होगा हास्य, हास्य आपको लिखना है। अब आपका पांचों क्वेश्चन देख लीजिएगा, साकेत एवं पंचवटी रचना के रचनाकार का नाम आपको लिखना है, तो दोनों के रचनाकार एक ही है, कौन है, मैथिली शरण गुप्त, मैथिली शरण गुप्त ये आपको लिखना होगा। और छठा क्वेश्चन देख लीजिएगा, जिन कारणों से स्थायी भाव तीव्र होते हैं उन्हें क्या कहते हैं, तो छठे क्वेश्चन का आंसर आप लगा लीजिएगा। छठे क्वेश्चन में आपको लिखना होगा यहाँ पर उद्दीपन। अब यहाँ पर सातों क्वेश्चन देख लीजिएगा, प्रतिदिन में कौन सा समास है, तो इसमें आपको लिखना होगा अव्ययी भाव समास, अव्ययी भाव। अब यहाँ पर आठों क्वेश्चन देख लीजिएगा, रसोई घर में कौन सा समास है, इसमें आपको लिखना होगा तत्पुरुष।
अब यहाँ पर सत्य सत्य देख लीजिएगा। पहला आपका दिया है रामचरितमानस महाकाव्य, बिल्कुल यहाँ पर है, सत्य हो जाएगा पहला। दूसरा आपका दिया है दृश्य काव्य में अभिनय तत्व प्रधान होता है, बिल्कुल यहाँ पर होता है, सत्य हो जाएगा। तीसरा आपका दिया रस के साथ अंग होते हैं, बिल्कुल यहाँ पर नहीं होता, सत्य हो जाएगा। चौथा आपका दिया जहाँ आलोक की आश्चर्य का भाव उत्पन्न हो वह विभत्स रस होता है, बिल्कुल यहाँ पर नहीं होता है, असत्य हो जाएगा। पांचवा आपका दिया यशोधरा खंड काव्य है, बिल्कुल यहाँ पर सत्य हो जाएगा। छठा आपका दिया है पंचवटी महाकाव्य है, है कि नहीं बताओ यार, तो छठा आपका बिल्कुल यहाँ पर लगा लीजिएगा असत्य है, ठीक है। इसके साथ आपका यहाँ पर सातों दिया है त्रिभुवनम में द्वंद्व समास है, तो बिल्कुल यहाँ पर नहीं है, असत्य हो जाएगा। आठ, आठवां क्वेश्चन आपका दिया रस ही अलंकार है, बिल्कुल यहाँ पर नहीं है, असत्य हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर अति लघु क्वेश्चन देख लीजिएगा, इन सभी का आंसर आपको स्वयं को यहाँ पर निकालना होगा, स्वयं को आपको पढ़ना होगा। वीडियो बहुत लंबी हो गई है, ठीक है, और आपको इस वीडियो को पूरा देखना भी है, तभी आप हिंदी में टॉप करेंगे, मतलब कहने का मतलब, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा आ, कक्षा 10वीं का हिंदी का जुलाई महीने का मतलब मासिक test paper यहाँ पर कंप्लीट हो गया है, पढ़ लीजिएगा अच्छे से, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।